नमस्कार, मैं हूं विवेक श्रीवास्तव। अभी मजदूरों के लिए अच्छी खबर आई, 17 दिनों के बाद 41 मजदूरों का रेस्क्यू कर लिया गया, लेकिन अभी सरकार उनकी देखभाल लगातार कर रही है। अब बड़ी अपडेट इसी के साथ शुरू कर लेते हैं बुलेटिन की। Uttarkashi से ऋषिकेश लाए गए हैं 41 मजदूर। एयरफोर्स के चिनूक हेलीकॉप्टर से ऋषिकेश ले जाए गए हैं ये मजदूर। ऋषिकेश एम्स में मेडिकल मजदूरों के टेस्ट होंगे। कल Uttarkashi की silkyara tunnel से 41 मजदूरों का रेस्क्यू किया गया था और अब ऋषिकेश एम्स में अब उनका मेडिकल टेस्ट हो गया। हालांकि मैं आपको बता दूं कि जैसे ही रेस्क्यू किया गया उसके तुरंत बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया था, लेकिन अभी चिनूक हेलीकॉप्टर जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, एक जो वो उड़ान भरने को तैयार है और दूसरी तस्वीर जो आप देख रहे हैं उसमें मजदूरों को वहां पहुंचाया जा रहा है एम्बुलेंस के माध्यम से। वहां पर अब उन्हें ऋषिकेश एम्स पहुंचा दिया गया और वहां पर उनके मेडिकल टेस्ट कराए जाने हैं। ये बड़ी अपडेट हम आपको बता रहे हैं। 41 मजदूर सभी सही सलामत है, लेकिन 41 दिन, अ, माफ कीजिए 17 दिन तक 41 मजदूरों को उस टनल में रहने के बाद क्या किसी न्यूट्रिशन की कमी है, कोई और समस्या तो भविष्य में नहीं आ सकती है, ये चीजें सुनिश्चित करने के लिए जो सरकार है वो ध्यान दे रही है। और अभी फिलहाल जो आप देख रहे हैं चिनूक हेलीकॉप्टर और उसी से ऋषिकेश एम्स पहुंचा दिया गया है, वहां पर मेडिकल टेस्ट होगा। इसके पहले जो तस्वीर आई थी वो भी मैं आपको बता दूं कि मजदूरों को एम्स पहुंचाने से पहले खुद जो सीएम हैं uttarakhand के पुष्कर सिंह धामी, वो उनसे मिले थे और एक-एक लाख रुपए का चेक सौंपा था, हालचाल जाना था। इसके पहले भी उन्होंने ऐलान कर दिया था कि एक-एक लाख रुपए प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। 17 दिनों तक 41 मजदूर वहां रहे थे और अब फिलहाल उनके मेडिकल चेकअप के लिए ऋषिकेश एम्स पहुंचा दिया गया है ताकि जब वो अपने घर जाएं तब उनको कोई समस्या का सामना ना करना पड़े। ये चीज प्रशासन, सरकार सुनिश्चित करना चाहती है, इसलिए ऋषिकेश एम्स में उन्हें पहुंचा दिया गया है। तो अब ताजा अपडेट जो आ रही है कि जो चिनूक हेलीकॉप्टर है वो ऋषिकेश एम्स पहुंचा और अब मजदूरों को एम्स में अंदर पहुंचा दिया गया है, दाखिल करा दिया गया है। अब उनकी वहां पर जांच होगी, किसी को कोई समस्या तो नहीं है, किसी को कोई कमी तो नहीं है, आने वाले दिनों में, अ, कोई समस्या तो नहीं सामने आ सकती है। इन सारे संभावनाओं की जांच की जाएगी और ये बात सुनिश्चित की जाएगी कि वो जब अपने घर पर हो तो स्वस्थ हो, सही सलामत हो, आगे की जिंदगी में भी उन्हें कोई दिक्कत ना हो, वो स्वस्थ के, स्वस्थ होकर अपनी जिंदगी गुजारें।
चलिए अब आगे बढ़ते हुए, किस तरह Uttarkashi के सुरंग में रेस्क्यू ऑपरेशन चला, पूरी कहानी केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह ने ABP NEWS पर बताई है। अभिषेक उपाध्याय ने वीके सिंह से खास बातचीत की है, आपको सुनाते हैं।
रोले। केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह हमारे साथ हैं। पिछले 12 दिन से वहाँ डटे हुए थे जहाँ पूरे देश की निगाहें थीं और जनरल साहब पूरे देश की उम्मीदें वहाँ लगी हुई थीं। आपको हम लगातार वहाँ पर देख रहे थे। आपने तमाम उतार चढ़ाव, तमाम कठिन स्थितियाँ देखी हैं, कहाँ कहाँ से, यमन से और कौन कौन से ऑपरेशन आपने, युद्ध क्षेत्र भी आपने देखा है। ये भी क्या युद्ध सरीखा था? माना स्थित मैं पहले सुनना चाहता हूँ, आपने जिस तरह से 12 दिन इसको हैंडल किया है, क्या ये भी एक युद्ध जैसा ही था जिस तरह से आप वहाँ से फाइनली निकालने में कामयाब हुए आप लोग?
देखिए, ये अलग तरह की एक कठिनाई थी और एक अलग तरह का, आ, एक तरह से कह-, कहा जाए अलग तरह की चुनौती थी। और जैसा कि पहले भी हुआ है, एक बहुत अच्छी बात 2014 के बाद भारत में हुई है। हमें एक ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जिन्होंने सब भारतीयों को गारंटी दी है कि अगर वो कहीं फंस जाएँगे तो देश उनको बचा कर ले आएगा।
ये 2014 के बाद हुआ आप कह रहे हैं।
2014 के बाद हुआ। और अब देखिएगा जहां पर क्या कुछ होता है। बहुत लोग पहले की बात करते हैं, एक बार मैं उनको कहूँगा कि उसको एक बार अच्छे तरीके से उसका विश्लेषण कर लें। अब प्रधानमंत्री खुद इन्वॉल्व होते हैं। इन 16-17 दिन सुबह शाम पूरा इसका जायजा लेते थे, पूरे इसके बारे में पता करते थे। कोई अगर चीज़ करनी है तो बोलते थे इसको करो, वहाँ पे ये चीज़ हो सकती है, वहाँ से मंगाओ।
ये रेगुलर टच में थे आप लोगों?
रेगुलर टच में थे वहाँ पर। और उनके, अ, कार्यालय से एक टीम वहाँ पर थी जो कि पूरे टाइम हर चीज़ के अंदर इन्वॉल्व थी, ताकि किसी चीज़ की कमी ना आए, किसी चीज़ की दिक्कत ना हो, प्रोग्रेस कैसे हो रहा है, क्यों कमी आ रही है, उसको क्या ठीक कर सकते हैं। तो एक बहुत, अ, मैं कहूँगा जब, अ, मुखिया परिवार का मार्गदर्शन ठीक करता है, परिवार ठीक चलता है।
और मुखिया ने आपकी भी बड़ी तारीफ की, हमने उनके शब्द सुने, उन्होंने कहा कि जनरल साहब वहाँ डटे रहे, ये उन्होंने कहा। आ, मुझे एक बात बताइए, और मैं अगला सवाल लेने से पहले, चूंकि आपने महत्वपूर्ण बात की, आपने 2014 का जिक्र किया और आपने जो अपना जीवन देखा है, आपने ये आर्मी का जीवन देखा, आपने पॉलिटिकल जीवन देखा है, आपने दो हज़ार चौदह, 2014 के पहले और बाद का क्या फर्क महसूस किया इस तरह के चैलेंजेस में?
देखिए, अभी जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी खुद इन्वॉल्व होते हैं, जिस तरीके से उनका मार्गदर्शन होता है, जिस ए, एक चीज़ को समझिएगा, उन्होंने बहुत चीज़ें देखी हैं। कच्छ में जब, अ, अ, अर्थक्वेक आया था, भूकंप आया था, तब उसके राहत कार्य के अंदर वो लगे।
भूकंप आया था।
उन्होंने बाढ़ देखी है सूरत के अंदर आती हुई। तो ऐसी चीज़ें हैं जिसके, जिसका उनको एक अनुभव है और वो उस अनुभव के तौर पर आगे क्या हो रहा है उसके अंदर बहुत अच्छी और सटीक सलाह देते हैं। बहुत फर्क पड़ता है इसका। दूसरी चीज़ क्या है, आप कहो कि अच्छा जी ये, ये जाओ आप ये कर लो, उसके बाद आप उनको भूल जाओ। अब वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, उनको सामान मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, वो फिर चीज़ ठीक नहीं चलेगी। यहाँ पर आपको कहा जाएगा कि आप ये करिए, उसके बाद भाई आपको, आपको क्या चाहिए, जी मैं ये चाहिए, इसको भी लो, शायद इससे भी तुमको मदद मिलेगी, वो भी करो ताकि उससे भी मदद मिलेगी। पांच छह और एक्सपर्ट्स को वो क्या कहते हैं आपके साथ करेंगे ताकि हर चीज़ को करने के अंदर आपको सहायता मिले।
तो जनरल साहब, इसके पहले 2014 के पहले क्या सिचुएशन थी, क्योंकि आपने टाइमलाइन दिया इसलिए पूछ रहा नहीं था ये।
नहीं था सर।
तो प्रधानमंत्री का इंटरेस्ट उस समय, उस समय नहीं होता,
आपने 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 कहा कि अच्छा भाई ठीक है निकाल लाओ। बहुत लोग बात करते हैं कुवैत से हमारे एयर इवैक्यूएशन के बारे में, ज़रा उसके विश्लेषण करिए, उसके अंदर और बात की जो चीज़ें हुई उनमें कितना फ़र्क है। आपने छोड़ दिया ठीक है कर लो, जहाँ जा रहे हैं वहाँ पे अच्छा भाई मेरा भाई है उसको निकालो पहले। आज नहीं होता, पहले होता।
ये पहले होता था।
हम अब हम यूक्रेन से निकाल के आए, कोई किसी की वो नहीं है। फ़ोन आया ठीक है भाई पहले जो आए उनको जाने दो। तो ये एक पारदर्शिता, एक भरोसा, एक जो चीज़ें जो प्रधानमंत्री जी की दी हुई है, और इसीलिए सब चीज़ों के अंदर सफलता मिलती है।
मुझे एक बात और बताइए कि ये जो समय था, हम लोग लगता था कि अब निकल जाएंगे, फिर वो मशीन मशीन टूट गई, वो जो सिचुएशन थी,
मशीन नहीं टूटी, मशीन वो ऑगर जो है वो जैसे कॉर्क निकालने का होता है ना, उस तरह का एक मशीन होती है छेद बनाने के लिए या साइड में जाने के लिए। पहले हमने जो दूसरे दिन जो ऑगर उठाया वो इरिगेशन डिपार्टमेंट का था। आगे पत्थर आ गई, चट्टान आ गई, उसमें से नहीं जा सकता, तो उसका पावर बहुत कम था, उसको हटाया गया। नजफगढ़ से एक ऑगर मशीन थी, 1700 हॉर्स पावर की मशीन, उसको उठाया गया, उसको पहुंचाया गया, उससे काम शुरू किया गया। एक जगह उसके अंदर लोहे का पाइप फंस गया। अब वो तो घूमता है, जब वो घूमता तेज घूमता है, वो पाइप इतना मोटा पाइप उसके चारों तरफ फंस गया, बिल्कुल गोल हो गया वो पाइप, जो कि नॉर्मल उसमें गोल नहीं होता है, वो इतनी पावरफुल मशीन थी। तो आपको उसको पीछे लेने के लिए पहले वो काटना पड़ा, फिर उसको पीछे लाना पड़ा, फिर जो पाइप डैमेज हो गई है उसको काटना पड़ा। ये बाधाएं आती रही। दूसरी बार भी यही हुआ, उसके अंदर भी, और दूसरी बार तो इतना ज़्यादा हो गया कि उसमें पूरा का पूरा वो लेटेस्ट गर्डर जो है वो फंस गया। तो उसके कारण, और टाइम हमारे पास कम था, हम चाहते थे कि जल्दी करें, तो इस ऑगर मश जो ऑगर है उसके ब्लेड काट के उसका मेन जो उसका शाफ्ट है वो काट के निकालना पड़ा। वो अपने आप के अंदर बहुत कठिन काम था। और मैं तो जितने लोग वहाँ पे जिन्होंने काम किया उन सबको बहुत बहुत साधुवाद देना चाहूँगा। कोई ऐसा नहीं मिला हमको जिसको कहा गया हो कि ये करना, उसने कहा कि मैं नहीं कर सकता।
सब दिल से कर रहे थे, और रैट माइनर को जनरल साहब आप लोग जो वहाँ पर लेके आए वो आ, उसके बारे में बताइएगा, वो जो आपकी रणनीति थी वो किन स्थितियों में
पूरे दिल से। देखिए, किसी भी किसी भी बचाव कार्य के अंदर जब आप जब नज़दीक आते हैं तो और आपका आपका पाइप आगे नहीं जा सकता, तब आप इन लोगों को इस्तेमाल करते हैं, ऊपर नीचे से जगह साफ करते हैं, पाइप फिर आगे खिसकता, फिर करते हैं। ये शहरी इलाकों में बहुत काम होता है। ये वाटर पाइपलाइन लगती हैं कई बार बड़े वाली, या बड़ा सीवरेज लगता है, इन लोगों को इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ऊपर से आप खोद नहीं सकते, साइड से खोद नहीं सकते, कंपन होगा, किसी का घर घुर गिर जाएगा, तो वो उसके अंदर जाते हैं, जगह बनाते हैं, पाइप को आगे किया जाता है, फिर जगह बनाते हैं। तो ये काम था उनका। तो आखिरी जो हमारे सात मीटर जो बचे थे वो इनको
वो उन्होंने किया। कभी जनरल साहब कभी आपको लगा कि कुछ हिम्मत हारने जैसी स्थिति हो रही है, कभी अंदर से फील आया?
ऐसा ऐसा ऐसा, ऐसा कुछ नहीं, टाइम की वो ज़रूर थी और हम भी चाहते थे कि जल्दी कर रहे हैं, लेकिन टाइम को देखते हुए हमने इस चीज़ का यकीन किया कि कम से कम वहाँ पे दस दिन का खाना मौजूद रहे।
कभी नहीं आया। ये मेंटेन किया आप लोगों
हमने मेंटेन किया। जो भी जो हमारे कर्मी फंसे थे, जो उनको चीज़ चाहिए थी जिससे जिससे कि उनका मोराल ठीक रहे। एक बार उन्होंने कहा जी हमारे नाखून बड़े हो गए, हमने नेल कटर भेजे, कपड़े उनके लिए गए ताकि वो फ्रेश कपड़े पहन सकें, इमर्शन रॉड उनके लिए भेजी ताकि अपना पानी गर्म करके स्नान करना है, मुँह हाथ धोना जो भी करना है वो कर सकें, टूथपेस्ट, टूथ पाउडर वगैरह। यानी कोई चीज़ उनको ये नहीं फील होने दी गई कि भाई अगर अकेले पड़ गए हो तो तुमको सबने छोड़ दिया। उनके साथ बातचीत होनी, उनके परिवार के लोगों की बात करानी वगैरह वगैरह सब कुछ किया गया।
ने। एक आखिरी सवाल आपसे, आप केंद्रीय मंत्री हैं, सड़क राजमार्ग भी आप देखते हैं, इस टनल का आगे का भविष्य क्या देखते हैं? इस टनल को अब जो स्थिति है जिस तरह से अब आपने निकाला है, आगे टनल के बारे में क्या आपको लगता है?
नहीं, टनल के बारे में टनल बनेगी, कोई दिक्कत नहीं। जो दिक्कत थी वो होली, जो कि दिक्कत होनी थी, अब उसको कैसे ठीक करना है उसको बाकायदा उसका पूरा उसकी जियोलॉजी जो है अब समझ में आ गई है, उसका क्या सोल्यूशन निकल सकता है। वो सोल्यूशन हर चीज़ का है, ऐसा नहीं है कि सोल्यूशन नहीं है। वो करके जो भी इसके अंदर और सुरक्षा के लिए चीज़ें करनी है वो की जाएंगी,
पर टनल तैयार होगी, उसमें कोई रुकावट नहीं
इसमें कोई अबंडन नहीं होगी।
ये भारत है भाई, यहाँ पे ऐसे ऐसे छोड़ के नहीं हटते पीछे,
बहुत शुक्रिया बात कर, पीछे नहीं हटते हैं।
बिल्कुल पीछे नहीं हटते।
बहुत शुक्रिया बात करके। जनरल वीके सिंह हैं, खुद वहां पर डटे रहे, एक एक चीज बता रहे हैं और इसका भरोसा दिला रहे हैं कि ये प्रोजेक्ट भी आगे चलेगा और जो वहां पर हुआ है वो अब पीएम ने जिस तरह से मॉनिटरिंग की है उस पर विशेष जोर दे रहे हैं। कैमरामैन चाको के साथ अभिषेक उपाध्याय, ABP NEWS, दिल्ली।
तो जनरल वीके सिंह को आप सुन रहे थे। इस बीच एक और बड़ी अपडेट आ रही है, वो जान लीजिए। कोलकाता के धर्मतला में अमित शाह रैली कर रहे हैं, सीधे आपको वहीं लिए चलते हैं। उन्होंने कहा है कि Uttarkashi में टनल का काम पूरा, ये बड़ी अपडेट जान लीजिए, वो आपको बताएंगे। लेकिन एक और बड़ी अपडेट ये जान लीजिए कि इस वक्त केंद्रीय मंत्री वीके सिंह का एक बड़ा बयान सामने आया है। Uttarkashi में टनल का काम पूरा होगा। टनल का काम जो है वो मलबा गिरने से रुक गया था, 41 मजदूर फंसे थे, 17 दिन तक रेस्क्यू किया गया। लेकिन बड़ी अपडेट यह है कि अब टनल का काम पूरा कर दिया जाएगा। आपको सीधे लिए चलते हैं कोलकाता, वहां पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह रैली कर रहे हैं, वहीं आपको संबोधन सुनाते हैं।
नाम न बता दे, भतीजे का नाम न बता दे। जो खुद मिले हुए हैं वो बंगाल को भ्रष्टाचार से मुक्त नहीं कर सकते हैं। मित्रों, इतने सारे भ्रष्टाचार हुए हैं कि संसद की पवित्रता को भी तृणमूल कांग्रेस के सांसदों ने समाप्त कर दिया। भेंटे लेकर, सौगातें लेकर सवाल पूछने वाले सांसद और वो पार्टी बंगाल और भारत का भला कर सकती है क्या? जोर से बोलिए, कर सकती है क्या? भाई और बहनों, अवैध घुसपैठ, अवैध घुसपैठ चरम सीमा पर। आसाम में आसाम की जनता ने भाजपा सरकार बना दी, आसाम की सरहदों से परिंदा भी पैर नहीं मार सकता। और बंगाल में, बंगाल में सोशल मीडिया पर कोई रख रहा है कि अगर घुसपैठ कर कर आए हो और आधार कार्ड चाहिए, वोटर कार्ड चाहिए तो इस नंबर पर संपर्क करिए। बंगाल पुलिस चुप। मुझे बताओ भाइयों बहनों, जिस राज्य में इतनी घुसपैठ होती हो वहां कभी विकास हो सकता है क्या? जोर से बोलो, हो सकता है? और इसीलिए, इसीलिए ममता बनर्जी सीएए का विरोध कर रही है, सीएए कर नहीं दे। मगर मैं आज इस सभा में कह कर जाता हूं, ममता दीदी, सीएए देश का कानून है, इसको कोई रोक नहीं सकता और हम सीएए को लागू कर कर रहेंगे। भाई और बहनों, जो वहां से आए हैं वो सभी हिंदू भाइयों बहनों का इस देश पर इतना ही अधिकार है जितना मेरा और आपका अधिकार है। उनको अपने अधिकार से कोई वंचित कहीं नहीं कर सकता। मित्रों, ममता जी को मैंने कई बार पूछा, वो उल्टा हमें हिसाब करती पूछती है कि मोदी जी ने बंगाल के लिए क्या किया। ममता दीदी, आप मेरा भाषण जरूर सुन रही होगी, मैं हिसाब लेकर आया हूं, कान खोलकर सुन लीजिए, हिसाब लेकर आया हूं। जिस सरकार में आप मंत्री रही, यूपीए सरकार, जिस सरकार को आपने समर्थन किया, उसने 2004 से 14 में बंगाल को क्या दिया? ग्रांट इन एड और डिवोल्यूशन का सिर्फ 2 लाख करोड़ रुपया दिया। कितना दिया भाइयों बहनों बोलो तो? और मोदी जी ने 2 लाख करोड़ के सामने 10 साल के सामने 9 साल में, 9 साल में 6 लाख सत्तर हजार करोड़ रुपया देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया।
तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को आप सुन रहे थे। 2024 के लिए राह बनानी अभी से शुरू कर दी है बीजेपी ने और उसी के तहत कोलकाता में संबोधन कर रहे हैं। ममता बनर्जी पर हमलावर हैं केंद्रीय मंत्री गृह अमित शाह।
ABP NEWS आपको रखे आगे।